अगर आप चार से दस दिन की Dubai tour plan कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है। Let's begin. तो Dubai City एक वर्ल्ड फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, जो कि है UAE में, और Dubai घूमने के लिए आपको लगेगा tourist visa. तो इंडियन पासपोर्ट होल्डर्स के लिए 30 टू 90 डेज का tourist visa मिल जाता है, जो कि आप दो तरीके से अप्लाई कर सकते हो। पहला, आप UAE के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके अप्लाई कर सकते हो और secondly you can get it from your local travel agent, जो कि इंडिया में इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। Visa on Arrival का ऑप्शन भी अवेलेबल है, जिनके पास इंडियन पासपोर्ट होने के साथ साथ रेसिडेंस परमिट है UK, Canada, USA and European Union का, और ये residence permit at least six months के लिए वैलिड होना चाहिए। तो वीज़ा के लिए आपको लगने वाले हैं documents आपका passport, passport size photograph, six months latest bank statement and return flight tickets. और Visa on Arrival के लिए आपको इन सारे documents के साथ साथ आपका ओरिजिनल रेसिडेंस परमिट कैरी करना ज़रूरी है। फ्लाइट बुकिंग करने के लिए आप इन सारी वेबसाइट पे जाके आपकी फ़्लाइट इजीली बुक कर सकते हैं और इंडिया से बहुत सारी मेजर सिटी से आपको डायरेक्ट फ़्लाइट मिल जाती है, जैसे कि दिल्ली, मुंबई, पुणे, हैदराबाद, चेन्नई, कोलकाता। और आपकी जर्नी डायरेक्ट फ़्लाइट से Dubai के लिए तीन से पाँच घंटे की हो सकती है, depends upon where are you flying from. जैसे ही आप Dubai में लैंड करते हो तो आप इमिग्रेशन से पहले आपको Visa on Arrival की प्रोसेस कंप्लीट करनी पड़ेगी। जैसे ही आप Visa on Arrival के काउंटर पे जाओगे तो आपको वो फीस लोकल करेंसी दिरहम में पे करनी पड़ेगी, या आप इंटरनेशनल क्रेडिट और डेबिट कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको उसके लिए एडिशनल चार्जेस पे करने पड़ सकते हैं। तो पासपोर्ट और वीज़ा लेके आप सीधे जाओगे इमिग्रेशन काउंटर की ओर, और जैसे ही इमिग्रेशन ऑफिसर आपका बायोमेट्रिक और सारे लीगल प्रोसीजर कंप्लीट कर लेते हैं तो वो आपको सिम कार्ड के लिए भी ऑफ़र करेंगे। और मैं रिकमेंड करूँगी आप वो सिम कार्ड ज़रूर लें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो ये सिम कार्ड आपको बस एक्टिवेट करना है और टॉपअप करना है। जैसे ही और टॉपअप करने के लिए जैसे ही आप इमिग्रेशन काउंटर से बाहर निकलते हैं तो आपको वहाँ पे बहुत सारे सिम कार्ड के शॉप्स मिल जाएंगे और आप वहाँ से आपके ज़रूरत के हिसाब से टॉपअप कर सकते हो। अगर आपको अलग से सिम कार्ड की ज़रूरत है तो आप अलग से सिम कार्ड दूसरे शॉप से ले सकते हैं, लेकिन आपको उसके लिए अलग से चार्जेस पे करने पड़ सकते हैं। तो Dubai में आपको लैंग्वेज बैरियर की प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि वहाँ पे इंडियन सब कॉन्टिनेंट से बहुत सारे लोग हैं, तो आप इजीली उनसे हिंदी में कम्युनिकेट कर सकते हो।
Regarding hotel booking I would recommend कि आप पहले से ही होटल बुकिंग करके जाइए और आप इन सारे साइट्स पे जाके होटल बुकिंग कर सकते हैं। तो ऑनलाइन होटल बुक करते समय आपको इनमें से एक ऑप्शन मिल सकता है। एक तो आप डायरेक्टली ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं या आपको वहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा पे ऑन अराइवल। अगर पे ऑन अराइवल ऑप्शन मिलता है तो आपको उतनी प्राइस जो होटल की प्राइस है वो प्राइस आपको कैश इन दिरहम कैरी करनी पड़ेगी, जो कि आप जब होटल में चेक इन करोगे तब आपको पे करना पड़ेगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं रिगार्डिंग मनी एक्सचेंज। जैसे ही आप Dubai में पहुँचते हो तो आप बहुत सारा ट्रैवल करोगे, शॉपिंग करोगे और होटल में बाहर खाना खाओगे और उसके लिए आपको लगेगी लोकल करेंसी दिरहम। और अगर आप दिरहम से नहीं पे करना चाहते तो आप यूज़ कर सकते हो आपका ट्रैवल कार्ड या इंटरनेशनल डेबिट और क्रेडिट कार्ड, लेकिन आप उसके लिए आपको एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ सकता है। अगर आप दिरहम कैरी करना चाहते हो तो आप कोई भी मनी एक्सचेंज में जाके दिरहम बाय कर सकते हो। मैं रिकमेंड करूंगी आप जितनी भी अमाउंट कैरी करना चाहते हो उसमें से 50% आप दिरहम कैरी कीजिए और 50% यूएस डॉलर कैरी कीजिए। यूएस डॉलर्स कैरी करने के दो बेनिफिट्स है। आप जब भी यूएस डॉलर्स Dubai में एक्सचेंज करते हैं तो आपको अच्छे रेट्स मिलते हैं। और सेकेंडली, अगर आपकी टूर खत्म होने के बाद यूएस डॉलर्स बच भी जाते हैं तो आप दुनिया में कहीं पे भी वो यूज़ कर सकते हैं और उसके एक्सचेंज रेट बहुत अच्छे मिलते हैं। Dubai की transportation system world class level की है। आपको हर जगह से कनेक्टिविटी बहुत आसानी से मिल जाएगी। Dubai की मोस्ट पॉपुलर Transportation system है वहाँ की metros, buses, trams and taxis. Metro, buses and tram में ट्रैवल करने के लिए आपको लगेगा NOL card और विदाउट NOL card आप इनमें से किसी में भी ट्रैवल नहीं कर सकते। NOL card आपको बहुत इजीली हर हर metro स्टेशन के काउंटर पे मिल जाएंगे। जैसे ही आप एयरपोर्ट से बाहर निकलते हैं और metro स्टेशन की ओर जाते हैं, वहाँ पे आपको metro स्टेशन के काउंटर पे NOL card मिल जाएंगे। NOL card टॉपअप करने के बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे कि आप वीकली पास भी ले सकते हो और मंथली पास भी ले सकते हो। I would recommend you should top up as you go. अगर आप एज अ फैमिली ट्रैवल कर रहे हो और चार लोगों की फैमिली हो तो मैं रिकमेंड करूंगी आप टैक्सी ही प्रेफर कीजिए। ये एक कन्वीनियंट और अफोर्डेबल ऑप्शन होगा। Dubai के सारे अट्रैक्शन वर्ल्ड क्लास लेवल के हैं और ऑलमोस्ट सारे अट्रैक्शंस पे आपको एंट्री फीस देनी पड़ती है। तो I would recommend आप Dubai जाने से पहले ही सब अट्रैक्शन की ऑनलाइन बुकिंग कर लीजिए, तो Dubai जाके आपको टिकट्स की क्यू में वेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं ये सारे डिटेल्स और इन्फॉर्मेशन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप इजीली एक्सेस कर सकते हो। I hope ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल लगी होगी। Thank you for watching this video. Take care, bye bye.